नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। और आज जो Video मैं यहाँ लेकर के आया हूँ आपके लिए वो है कि MSc electronics and communication course के लिए। ये जो कोर्स है वो Ranchi University में भी कराया जा रहा है, बहुत ही अच्छा कोर्स है। कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है, क्या बेनिफिट है और इन पे किस तरह से स्टूडेंट ये कोर्स करके आगे सक्सेस कर रहे हैं, मैं सारा डिटेल आपको बताने जा रहा हूँ। आप अंत तक Video में बने रहेंगे और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल के बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा हर तरह का अपडेट को पाने के लिए। तो ये जो आपका कोर्स है कौन-कौन कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, क्या है इसका फ़ी क्या है, सारा डिटेल मैं बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए ये जो आपका एक मैंने पोस्ट यहाँ पर डाला, डाला है, इसी में सारा चीज़ क्लियर हो जाता है कि इसमें क्या कोर्स है, कैसे क्या करना है। MSc electronic and communication course है, ये बहुत ही प्रचलित है, वोकेशनल कोर्स से भी अच्छा है क्योंकि आपका देखिए ये से, आपको बता देना चाहेंगे जो स्टूडेंट अभी तक किए हैं यहाँ से 2017 की एक बैच की स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी बहुत ही अच्छा खासा पैकेज के साथ में कंपनी के साथ में ज्वाइन करके अभी अर्निंग कर रही है और प्लेस हो चुके हैं। जितने भी ये कोर्स करते हैं टेक्निकल कोर्स है, आपको प्लेसमेंट बहुत ही अच्छे खासे जगह पर प्लेसमेंट होता है। और जो स्टूडेंट ने प्लेसमेंट अपना लिया है उसका नीचे में डिस्क्रिप्शन में उनका जो success story है जो उन्होंने बताया है उसे मैं डाल दिया हूँ, आप उसे आप देख सकते हैं। उन्होंने बताया उनका जो लिंक है, लिंक्डइन का आईडी है वो भी मैं डाल दूँगा, डाल दिया हूँ, क्योंकि आप उससे चेक कर सकते हैं स्टूडेंट कहाँ पर काम कर रहे हैं इससे अपना ये कोर्स करके। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो क्राइटेरिया आपका है बीएससी Physics और बीएससी Electronics. अगर आप बीएससी Physics किए हुए हैं या तो फिर बीएससी Electronics किए हुए हैं तो आप इस पर ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए आप Ranchi University के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा करके आप देख सकते हैं, वहाँ पर आपको लिंक में आपको सारा चीज़ मिल जाएगा। क्यूआर कोड को आप स्कैन कर सकते हैं अप्लाई होने के लिए। और यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर या कॉल नंबर जो है आपको यहाँ पे दिया हुआ है double nine double five double three four one seven five, इस पर जा करके आप कर सकते हैं। फर्दर इसके लिए क्या है, इसके लिए आपको बता देना चाहेंगे कि एनुअल फ़ी है, मतलब सालाना इसका बीस हज़ार रुपया है और ये मतलब चालीस हज़ार में ये कंप्लीट हो जाता है आपका। इसमें आगे जा कर के आप क्या कर सकते हैं, इससे रिलेटेड आगे भी आप जा कर के ये जो कोर्स है वो इक्विवेलेंट आपका होगा किसके लिए, बी डिग्री, और स्टूडेंट जो एलिजिबल हो जाएंगे वो हो जाएंगे एम टेक और पीएचडी के लिए इन टेक्नोलॉजी के लिए। बहुत ही अच्छा कोर्स है और आप इसे करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आप अप्लाई कर दीजिए। अभी अभी जब तक सीट है तब तक आप जल्दी से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कीजिए, दिक्कत होती है आप नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको कोशिश करूँगा हेल्प करने का। और यहाँ पर जो आपका व्हाट्सअप या कॉल नंबर है आप इस पर संपर्क कर सकते हैं, यहाँ से और भी अधिक जानकारी आपको मिलते रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।